नमस्कार, आज हम बनाने वाले हैं litti chokha. वैसे तो litti chokha बनाने में बहुत समय लगता है, लेकिन आज हम जिस तरीके से litti chokha बनाने वाले हैं, इसे आप अपने घर पर बहुत ही कम समय में झटपट से बनाकर खा सकते हैं। और इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तेल मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं litti chokha बनाना। litti chokha बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा लिया है। तो सबसे पहले हम लिट्टी के लिए आटे को गूँथेंगे। अब आटे में डालेंगे दो छोटी चम्मच तेल। तेल को हम आटे में मिला लेते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को गूँथेंगे। हम थोड़े थोड़े पानी डालते जाएंगे और आटे को लपेटते जाएंगे। लिट्टी के लिए हम आटे को बहुत मुलायम नहीं गूँथेंगे और ना ही तो इसे हमें बहुत सख्त बनाना है। हम मीडियम में आटे को गूँथेंगे। आटे को हमने गूँथ कर तैयार कर लिया है। इतना मुलायम आटा हमने गूँथा है। अब आटे को हम ढक कर रख देते हैं। तब तक के लिए हम फिलिंग तैयार करेंगे। फिलिंग के लिए हमने यहाँ पर आधा कप भुना हुआ चना लिया है। चने को हम जार में डाल देते हैं और इसी में एक छोटी चम्मच जीरा डालकर पीस लेते हैं। चने को हमने पीस लिया है। पीसने के बाद ये सत्तू बन गया है। अब इसे हम बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक छोटी चम्मच कद्दूकस किया हुआ लहसुन अदरक, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच नमक और एक छोटी चम्मच देसी घी डालकर सारे चीज़ों को मिला लेते हैं। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि फिलिंग को हमें भरभरा बनाना है। अब इसे हम हाथ से मिला लेते हैं जिससे सत्तू में सभी मसाले अच्छे से मिल जाएं। सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब लिट्टी के लिए फिलिंग बनकर तैयार हैं। अब हम चोखा बनाएंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर चार टमाटर भूनकर पानी में भिगोया है। चोखा बनाने से पहले हम टमाटर को छीलकर साफ़ करेंगे। जो टमाटर के ऊपर जले हुए छिलके हैं उसे हमें अच्छे से साफ़ करना है। चारों टमाटर को हमने छीलकर साफ़ कर दिया है। अब इसे हम हाथ से फोड़कर मैश करेंगे। हम चोखा में बैगन नहीं डाल रहे हैं, लेकिन आप चाहें तो इसमें बैगन का इस्तेमाल कर सकते हैं। टमाटर को हमने मैश कर दिया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच नमक स्वाद के अनुसार और दो छोटी चम्मच सरसों का तेल डाल देते हैं। हम इसमें तेल का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमने सरसों का कच्चा तेल लिया है। यहाँ पर हमने दो उबला आलू फोड़ कर लिया है, इसे भी डाल देते हैं।
अब टमाटर में हम सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें जो आलू के बड़े बड़े ढोके हैं, उसे हम चम्मच से फोड़कर महीन कर देते हैं। जब आलू अच्छे से मैश हो जाएंगे तो टमाटर में पूरी तरह से मिल जाएंगे। टमाटर में हमने सारे चीज़ों को मिलाकर चोखा बना लिया है। अब यहाँ पर लिट्टी के लिए चोखा तैयार है। अब चलते हैं हम आटे की तरफ। लगभग पंद्रह मिनट बाद हम आटे को देख लेते हैं। यहाँ पर आटे अच्छे से फूलकर सेट हो गए हैं। अब आटे को हम मसल कर लोई बना लेते हैं। इस तरह से हम छोटे छोटे साइज़ के सारे लोई बना लेते हैं। सारे लोई को हमने बना लिया है। अब इसे उठाकर बाउल में रख देते हैं। अब एक लोई हाथ में लेकर मसलते हुए चपटा करेंगे। इसके बाद हम इसको हाथ से फैलाकर बड़ा कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमें फिलिंग करना है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच सत्तू भरेंगे। जितना इसमें जगह है उतना ही फिलिंग करेंगे, जिससे हम इसे आसानी से पैक कर सकें। अब इसे हम चिकना बॉल बना लेते हैं। ये हमने पहला लिट्टी बना लिया है। इस तरह से हमें सारे लोई के लिट्टी बनाना है। हम सारे लिट्टी को एक साइज़ के बना रहे हैं। लिट्टी को आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े साइज़ में बना सकते हैं। एक एक करके हमने सारे लिट्टी को बना लिया है। अब इसे हम सेकेंगे। लिट्टी सेकने के लिए हमने गैस पर appe pan रख दिया है। इसी पैन में हम लिट्टी को सेकेंगे। तो पहले हम सभी ब्लॉक में अच्छे से तेल लगा देते हैं। अगर आपके पास इस तरह का पैन नहीं है तो आप लिट्टी को तेल में तलकर बना सकते हैं। पैन में हमने तेल लगा दिया है। अब एक एक लिट्टी हम सभी ब्लॉक में डाल देते हैं। अब पैन को हम तीन से चार मिनट के लिए ढककर लिट्टी को सेकेंगे। गैस को हमने मीडियम में किया है। लगभग चार मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर लिट्टी को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं लिट्टी नीचे सिक गया है। तो पहले हम इसके ऊपर तेल लगा देते हैं, तब हम लिट्टी को पलटेंगे। अब इसे हम धीरे धीरे पलट देते हैं, जिससे दूसरी साइड अच्छे से सिक जाए। अब इसे हम फिर से ढककर दूसरी साइड पका लेते हैं। गैस को हमने मीडियम में रखा है। अब ढक्कन हटाकर हम फिर से लिट्टी को देख लेते हैं। अब लिट्टी दोनों तरफ से हल्के सिक गए हैं, लेकिन अभी ये पूरी तरह से पके नहीं हैं। लिट्टी को हम इसी तरह अभी दो से तीन मिनट तक और सेकेंगे, जिससे पूरी तरह से सुनहरे रंग में हो जाए। इसी तरह हम थोड़ी थोड़ी देर में पलटते रहेंगे। अब आप देख सकते हैं लिट्टी पूरी तरह से सुनहरे रंग में हो गए हैं, यानी कि लिट्टी पूरी तरह से सिक कर पक चुका है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
सारे लिट्टी को हमने प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लिट्टी हमारा सीख कर तैयार हुआ है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे लिट्टी चोखा बनकर तैयार हैं। चोखा के ऊपर हम थोड़ा सा प्याज डाल देते हैं। बहुत ही कम तेल मसालों में हमने लिट्टी चोखा को बनाया है। अब एक लिट्टी तोड़कर हम आपको दिखाते हैं कि अंदर से कैसा बना है। आप देख सकते हैं इसके अंदर का फीलिंग कितना बढ़िया लग रहा है और ये अंदर तक अच्छे से पक गया है। अब लिट्टी चोखा हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। पहले हम प्लेट में एक साइड चोखा रख देते हैं और दूसरी तरफ लिट्टी तोड़कर रखेंगे। इसके ऊपर से थोड़े देसी घी डाल देते हैं। देसी घी में लिट्टी चोखा खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं, तो इसलिए हम इसमें देसी घी डाल रहे हैं। तो आप भी इस तरीके से अपने घर पर बहुत ही कम समय में आसानी से लिट्टी चोखा बना सकते हैं। यह लिट्टी चोखा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। अगर आप कम तेल मसाले वाला खाना पसंद करते हैं तो आप इस तरह से लिट्टी चोखा बनाकर ज़रूर खाएं।